कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल Sasural Simar Ka season 2 में हमने अब तक देखा, बड़ी माँ के दामाद Simar को कॉल करके बताते हैं कि गजेंद्र जी का सारा इंतजाम मैंने कर दिया है, पर अभी भी मुझे उनकी सेफ्टी की चिंता है। वहीं आगे सारे घर वाले सोए होते हैं और Simar ओसवाल मेंशन जाती है और गजेंद्र के हाथों पर माता रानी का धागा पहनाती है। वहीं आगे हम देखते हैं कि रीमा Simar को देख लेती है और वो बहुत सुनाती है Simar को, पर Simar कहती है गगन भाई ने गोली नहीं चलाई है, उन्हें कुछ नहीं होगा, पर आपको गजेंद्र पापा का ध्यान रखना होगा, उनकी जान खतरे में है, कोई घर का ही है जो उन्हें मारना चाहता है। वहीं हम देखते हैं कि Simar अपना सामान लेकर ओसवाल मेंशन से निकल जाती है और रीमा के आंखों में आंसू आ जाते हैं। वहीं आगे हम देखते हैं कि आरव को गजेंद्र की उंगली हिलते हुए दिखती है और सब लोग खुश हो जाते हैं। giriraj और Chitra के चेहरे का रंग उड़ जाता है। आगे हम देखते हैं कि Simar यामिनी देवी के पास जाती है और वो Simar को सहारा देती है। वहीं हम देखते हैं कि यामिनी देवी कहती है, ये घर तुम्हारा है और तुम जितना चाहो उतने दिन यहाँ रह सकती हो, कोई भी कितनी भी कोशिश कर ले आरव और तुम्हें कोई भी अलग नहीं कर सकता है। वहीं आगे giriraj फिर गजेंद्र को मारने की कोशिश करता है और अचानक से आरव आ जाता है और giriraj डर जाता है। आगे गजेंद्र को होश आ जाता है और सब लोग खुश हो जाते हैं, पर वो सिर्फ Simar का नाम लेता है और कहता है, मेरी बहू Simar कहाँ है, मुझे Simar से बात करनी है, Simar को बुलाओ। यहाँ एपिसोड खत्म हो जाता है। अब ऐसे में देखना ये होगा कि क्या गजेंद्र को वो सारी बातें याद है, क्या यहाँ पर giriraj की असलियत आ जाएगी सामने सबकी, क्या Simar को गीतांजलि देवी एक्सेप्ट करेगी बड़ी बहू के रूप में। जानने के लिए देखना ना भूले Sasural Simar Ka season 2। टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।